सभी को मेरा नमस्कार। Knowledge with CM YouTube channel में आपका एक बार फिर स्वागत है। साथियों, जैसे कि आप सभी को ऑनलाइन क्लास में पढ़ने वाले विद्यार्थियों का असेसमेंट किस प्रकार से करना है उसका आपको बहुत बेसब्री से इंतजार था, तो उसके लिए पोर्टल पर सुविधा उपलब्ध करा गई है, करा दी गई है। अब आप आसानी से ऑनलाइन क्लास में पढ़ने वाले विद्यार्थियों का भी असेसमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके जो डैशबोर्ड है वो इस तरह से दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दे दिया गया है। पहला जो ऑप्शन दिया है आपका पढ़ाई तुहर पारा के अंतर्गत गतिविधियों की एंट्री, यह हमारा ऑफलाइन असेसमेंट के लिए विकल्प है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको दिया है ऑनलाइन असेसमेंट के लिए विद्यार्थियों का विवरण। तो आपको ये ऑनलाइन असेसमेंट के लिए विद्यार्थियों का विवरण को क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह से कुछ नोटिफिकेशन लिखा हुआ आपको मिलेगा। इसको आपको पढ़ लेना है कि ऑनलाइन क्लास में शामिल विद्यार्थियों को जोड़ने के लिए आपको उसका मोबाइल नंबर डाल करके खोजना है और यदि वह सीजी स्कूल में पंजीकृत नहीं है तो सबसे पहले आपको उसको पंजीकृत करना होगा और पंजीकृत होने के बाद ही आप उसको जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपकी स्क्रीन दिखाई पड़ेगी। जब जैसे कि आप लोग पहले इसमें ओपन कर रहे थे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे विद्यार्थियों का नाम दिखाई पड़ रहा था, वो सब नाम यहाँ से उड़ा दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लिखा है विद्यार्थियों का मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे आपको विद्यार्थी का मोबाइल नंबर एंटर करनी है और सर्च करना। चलिए हम यहाँ पर विद्यार्थी का मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं इस तरह से। उसके बाद आपको ये खोजे बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप खोजे बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से विद्यार्थी का नाम, उसका जो लिंग है वह आपके सामने यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। फिर यहाँ पर उसका जो पता है और यहाँ पर उसका जिला लिखा हुआ होगा। तो यहाँ पर आपको कक्षा का चयन करना है कि विद्यार्थी आपके किस क्लास में पढ़ रहा है, तो उसको आपको इस प्रकार से क्लास से ड्रॉप डाउन से चयन कर लेना है। विद्यार्थी जिस क्लास में पढ़ रहा है आपको उस क्लास को चयन कर लेना है इस तरह से, और चयन करने के बाद आपको ये जोड़े बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जोड़े बटन पर क्लिक करेंगे तो विद्यार्थी आपके ऑनलाइन क्लास ग्रुप में जुड़ जाएगा। ये देखिए अभी हमने इस विद्यार्थी को जुड़ा है और उसका क्लास भी हमको दिखाई पड़ रहा है। उसी तरह से आप और चलिए हम एक और विद्यार्थी का ऐड करके आपको दिखा रहे हैं इस तरह से। उसके बाद फिर आपको ये खोजे बटन को क्लिक करना है मोबाइल नंबर डालने के बाद। ये देखिए यहाँ पर लिखा है कि यह मोबाइल नंबर सीजी स्कूल पर पंजीकृत नहीं है, तो सबसे पहले आपको उस नंबर को पंजीकृत करना होगा जिसमें इस तरह के मैसेज आएगा।
फिर आपको मोबाइल नंबर डालने के बाद खोजे बटन पर क्लिक करना है। यह विद्यार्थी पहले से ही सी जी स्कूल डॉट इन के ऑनलाइन क्लास में शामिल है। देखिए, क्योंकि वहाँ आप हमारे सामने पहले से ही ये शामिल है, इस तरह से आपको दिखाई पड़ रहा है। तो इस तरह से फिर आपको मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद खोजे बटन पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम खोजे बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए विद्यार्थी का नाम इस प्रकार से उसका पता आ गया। तो फिर हम यहाँ से ड्रॉप डाउन से उसका क्या करेंगे, कक्षा चयन कर लेंगे। कक्षा चयन करने के बाद फिर आपको ये जोड़े बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम जोड़े बटन पर क्लिक करेंगे तो वह जो विद्यार्थी है हमारे ऑनलाइन क्लास ग्रुप में क्या हो गया, शामिल हो चुका। ये देखिए साथ में उसका क्लास भी हमको दिखाई पड़ रहा है। अब इनका असेसमेंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको ये मेनू पे जाना है। जैसे ही आप मेनू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें आपको ये लिखा है शिक्षक के कार्य। तो आपको ये शिक्षक के कार्य को क्लिक करना है। जैसे ही आप शिक्षक के कार्य को क्लिक करेंगे तो इसके अंतर्गत आपको बहुत सारे टैब्स मिल जाएंगे। तो आपको इस तरह से नीचे की ओर आना है और यहाँ पर देखिए आपको जंग दिखाई पड़ रहा है विद्यार्थी का असेसमेंट। तो आपको ये विद्यार्थी का असेसमेंट को ही क्लिक करना है। जैसे ही आप विद्यार्थी का असेसमेंट को क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से स्क्रीन दिखाई पड़ेगी। अब यहाँ पर देखिए विद्यार्थी का नाम दिखाई पड़ रहा है अर्जुन धनुहार, अर्जुन धनुहार दिखाई पड़ रहा है। तो ये आपका देखिए ये ऑनलाइन दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि हमने की कोई इसकी एंट्री ऑनलाइन में की है। तो इस प्रकार से आप विद्यार्थी का ऑनलाइन क्लास में एंट्री करेंगे तो उसका ऑनलाइन दिखाई पड़ेगा और उसका आप असेसमेंट इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कुमारी नागेश्वरी लिखा हुआ है, यह ऑफलाइन दिखाई पड़ रहा है क्योंकि हमने इसकी एंट्री पढ़ाई तुहर पारा के अंतर्गत किया हुआ है, ऑफलाइन क्लास में एंट्री किया हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए यह कुमारी फाल्गुनी भी हमको ऑफलाइन दिखाई पड़ रहा है क्योंकि हमने इसकी एंट्री ऑफलाइन में किया हुआ है पढ़ाई तुहर पारा के अंतर्गत। अभी हमने अब और विद्यार्थी का जो एंट्री किया है ऑनलाइन क्लास के अंतर्गत उसका भी चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए रामकृष्ण पटेल का भी हमने अभी एंट्री किया है और यह हमको दिखाई पड़ रहा है ये ऑनलाइन क्लास। तो जिसका आप ऑनलाइन क्लास के अंतर्गत एंट्री करेंगे तो उसके नाम के साथ में इस तरह से ऑनलाइन और ऑफलाइन आपको दिखा हुआ मिलेगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपने किस विद्यार्थी का ऑनलाइन असेसमेंट किया है और किस विद्यार्थी का आपने ऑफलाइन क्लास के अंतर्गत असेसमेंट किया है। उसके बाद फिर आपको ये असेसमेंट देवे पे क्लिक करना है। जैसे ही आप असेसमेंट देवे पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से विद्यार्थी का नाम, इसकी आईडी, पिता का, अभिभावक का नाम आ जाएगा। उसके बाद आपको इस तरह से इमोजी के माध्यम से उसका असेसमेंट आपको कर लेनी है। विद्यार्थी के स्टैंडर्ड के अनुसार आपको उसका इमोजी दे करके आप उसको असेसमेंट इस तरह से उसका इमोजी असेसमेंट करने के बाद हमको ये सेव करे बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सेव करें बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नोटिफिकेशन आता है कि आपने सफलतापूर्वक मूल्यांकन कर लिया है। फिर आपको ये ओके पे प्रेस कर देना है। तो इस तरह से देखिए यहाँ रामकृष्ण पटेल ये ऑनलाइन क्लास हमको दिखाई पड़ेगा, इसका हमने ये क्या कर लिया, असेसमेंट कर लिया इस तरह से। तो फिर आपको ये वापस जाने पे क्लिक करना है। वापस जाए पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमने चलिए क्लास चयन कर लेते हैं। ये देखिए ऑनलाइन क्लास का हो गया। अभी हमने एक ऑनलाइन क्लास के विद्यार्थी का असेसमेंट किया है। ये देखिए, ये तो ये देखिए रामकृष्ण पटेल ये ऑनलाइन लिखा हुआ है। अभी हमने इसका असेसमेंट किया है, पूरे जो इसका असेसमेंट है वह ग्रीन हो चुका है। हमने इसका असेसमेंट कंप्लीट कर लिया। तो इस तरह से आप आसानी से ऑनलाइन क्लास में जुड़ने वाले जो स्टूडेंट है उसका भी आप असेसमेंट कर सकते हैं। और यहाँ से आपको स्पष्ट पता चल जाएगा कि नाम के साथ में आपको लिखा हुआ मिलेगा ऑफलाइन और ऑनलाइन। तो यहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं कि कौन से विद्यार्थी आपके ऑनलाइन क्लास के हैं और कौन से विद्यार्थी आपके ऑफलाइन क्लास के हैं। तो इस तरह से आप उन विद्यार्थियों का आसानी से असेसमेंट कर सकते हैं। तो साथियों आज का जो वीडियो है आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर जरूर बताइए। साथ ही कोई चैनल से संबंधित सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिए। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं साथियों एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए साथियों जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद।